सबसे पहले हम बालों को नॉर्मल रबड की मदद से पॉनी टेल बना करके बांधेंगे तो हम पिल्कुल सिम्पिल सी पॉनी टेल बनाएंगे पॉनी टेल थोड़ी सी हम उचाई पर बनाएंगे तो लेजे हमने पॉनी टेल बना करके तयार कर ली है अब इस पॉनिटेल को हम 20 से 2 बराबर भागों में बाटेंगे अब इसका हम एक हिस्सा लेंगे और फिर से हम इसको 2 बराबर भागों में बाटेंगे अब इन दोनों भागों को हम एक दूसरे के साथ लपेड़ते जाएंगे यह देखिए बस एक के साथ दूसरे को इस तरह से लपेटते जाना है और कुछ इस तरह से हमारी चोटी बन करके तैयार होगी यह देखिए तो ये देखिए हमने एक हिस्से को पूरा इस तरह से रॉल कर लिया है अब हमें रॉल की हुई चोटी को जो हमने दूसरा हिस्ता बचाया था उससे इस तरह से चारो तरफ से लपेट देना है कुछ इस तरह से लपेटना है कि जो rubber band है वो पूरी तरह से धग जाना चाहिए और rubber band की जगए हमारी बालों की हिस्टाइल आ जानी चाहिए और अब हम इसको काटे की हेल्ट से अच्छे से टग इन कर लेंगे इस तरह से हम दो या तीन काटे लगा करके इसको अच्छे से सिक्क्योर कर लेंगे तो ये तो हमारी पहली हिस्टाइल है आप चाहिए तो इस तरह से बहुती सिंपल हिस्टाइल बना सकते हैं कहीं भी आपको जाना हो तो ये बहुती अच्छी लगती है देखने में नॉर्मल पॉनिटेल से कहीं ज्यादा खुबसूरत ये लगती है और अब हम इसी से ही आँगे एक जूड़ा बनाना सीखेंगे जो कि पाल्टी दियर होगा आप उसको किसी भी फंक्शन में बना सकते हैं काफी देखने में सुन्दर लगता है तो चलिए अब हम आँगे इसके शुरू करते हैं अब हमारा जो दूसरा हिस्सा है सेम हम इसको भी दो भागों में डिवाइट करेंगे और सेम प्रोसीजर में हम दोनों को फिर से लपेटेंगे जैसे कि हमने पहले हिस्से को लपेटा था ये देखिए दोनों को हम रॉल करते जाएंगे तो पूरा हमें नीचे तक इसको रॉल कर लेना है तो लेजी हमने इस चोटी को भी रॉल कर लिया है और इसको हम दूसरी चोटी के उपर इस तरह से लपेड देंगे बहुती सिंपल है बस कुछ नहीं करना है आपको राउंड सेप में घुमाते हुआ इसको लपेड देना है और आपको दो तीन जगाए पर कांटों से इसको बढ़िया से सिक्यूर कर लेना है जहां जहां आपको लगता है कि बाल निकलना जाएं तो उस जगाए करीब दो तीन जगाए तक आप इसको शिक्यूर कर लीजिए तो लेजे मैंने इसको अच्छे से सिक्यूर कर लिया है तो जो हमारा जूरा है बन करके बिल्कुल तयार है तो इसी स्टाइल से आप एक सिंपल सी हेर स्टाइल भी बना सकते हैं और इस तरह से सिंपल सा जूरा भी बना सकते हैं तो इसमें मेरे पास हैं कुछ इस तरह से फ्ल आपके लिए बहुत ही अच्छी हेस्टाइल लेकर के आती रहूंगी तो फ्रेंट्स फिर मिलती हूं अपने अगली हेस्टाइल के साथ तब तक लिए बाबाई टेक्यार